शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी reliance के फाउंडर थे धीरू भाई अंबानी। धीरू भाई अंबानी को कौन नहीं जानता, लेकिन बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि धीरू भाई का असली नाम धीरजलाल हीराचंद अंबानी था। धीरू भाई अंबानी का जन्म 28 दिसंबर 1932 को गुजरात के जूनागढ़ ज़िले में हुआ था। धीरू भाई अंबानी के पिता का नाम हीराचंद गोरधन भाई अंबानी था। उनके पिता स्कूल में एक हेडमास्टर थे और स्कूल में धीरू भाई अंबानी पढ़ने लिखने में ज़्यादा काबिल नहीं थे, इसीलिए वो दसवीं में मैथ में फ़ेल हो गए थे। मैथ में फ़ेल होने के बाद उन्होंने यमन जाने का फ़ैसला किया। भारत के आज़ाद होने के एक साल बाद यानी कि सन 1948 को धीरू भाई अंबानी अपने कज़न ब्रदर के साथ यमन के aden शहर चले गए और aden शहर में वो तेल की कंपनी में काम करने लगे। धीरू भाई अंबानी काम के साथ छोटा मोटा बिजनेस भी करते थे। आखिरकार गुजराती जो थे, गुजरातियों के तो खून में ही बिज़नेस होता है, वह हर एक चीज़ में कोई ना कोई बिज़नेस ढूंढ ही लेते हैं। यमन में चांदी के सिक्के चलते थे, तो धीरू भाई अंबानी ने देखा कि वो जो चांदी का सिक्का है उसको अगर चांदी के रेट में अगर बेचे पिघला कर तो उसका ज़्यादा रेट मिलता है, 1 रियाल से ज़्यादा। तो उन्होंने सारे सिक्कों को जमा किया और उसको मेल्टिंग करके फिर इसको चांदी के रेट में बेचने लगे और इस तरह उन्होंने अपना बिज़नेस टैलेंट दिखाया। जब वो यमन में थे तो यमन में उनके दोस्त उनसे कहते थे, यार तुम एक अच्छे इंसान हो, हमेशा हंसते खेलते रहते हो, लेकिन ये जो तुम्हारी रिस्क लेने की कैपेसिटी है ये एक दिन तुमको ले डूबेगा। उनके दोस्त उनसे कहते थे कि तुम ये ना करो, तुम वो ना करो, लेकिन अंबानी ये कहते थे कि मुझे ना शब्द सुनाई नहीं देता है। सन उन्नीस सौ अट्ठावन को धीरू भाई अंबानी अपने दिल में बिज़नेस करने की चाहत लेकर यमन से भारत वापस आ गए। धीरू भाई अंबानी भारत में अपने चचेरे भाई चंपक लाल दमानी और एक दो कज़न के साथ मिलकर बिज़नेस करने लगे। शुरुआत में वो पॉलिएस्टर इंपोर्ट करते थे और मसालों को एक्सपोर्ट करते थे। उनका ये बिज़नेस बहुत ही अच्छे से चलने लगा, लेकिन सन 1965 को धीरू भाई अंबानी पॉलिएस्टर बनाने की फैक्ट्री लगाना चाहते थे, जिस पर चंपक लाल दमानी राज़ी नहीं थे। इस पर उन्होंने अपनी पार्टनरशिप तोड़ दी, जिसके बाद धीरू भाई अंबानी ने अपने बलबूते पर एक फैक्ट्री लगा दी। 1966 को धीरू भाई अंबानी ने reliance कमर्शियल कॉरपोरेशन की स्थापना की।
जो बाद में 8 मई 1973 को reliance इंडस्ट्रीज़ बन गई। धीरू भाई अंबानी 1966 से लेकर 1973 तक पॉलिएस्टर बनाते थे और अपना खुद का एक कपड़ों का ब्रांड विमल लॉन्च किया। विमल को बेचने में थोड़ी सी दिक्कत आई, लेकिन बाद में यह बिज़नेस चलने लगा। धीरू भाई अंबानी विमल ब्रांड में साड़ी, शॉल, सूट इत्यादि बेचते थे। 1977 को reliance का आईपीओ आया। आईपीओ यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। कंपनीज अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए पब्लिक से फंड रेज करती है और पब्लिक को शेयर होल्डर बनाया जाता है। जो भी उस कंपनी के शेयर्स खरीदेंगे वो उस कंपनी का शेयर होल्डर होता है। अगर किसी ने 1977 को reliance में इन्वेस्ट किए होते तो 2002 तक वो करोड़पति बन चुके होते, क्योंकि धीरू भाई अंबानी ने 70 करोड़ की कंपनी को सत्तर हज़ार करोड़ की कंपनी बना दिया था। उन्होंने बहुत सारे बिजनेसेस किए, जैसे कि reliance पावर, reliance कम्युनिकेशन इत्यादि। धीरू भाई अंबानी के दो मुख्य बिजनेस reliance इंडस्ट्रीज़ और Reliance communication. Reliance industries oil purify करती थी और reliance कम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन प्रोवाइड करती थी, जो कि बाद में उनके दोनों बेटे Mukesh ambani और अनिल अंबानी ने ले लिया। जो कि Mukesh ambani के पास था वो तो इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई, लेकिन reliance कम्युनिकेशन बर्बाद हो गई। फरवरी 1986 को धीरू भाई अंबानी को पैरालाइज का अटैक आया, जिसके बाद वो ठीक हो गए, लेकिन उनका दायां हाथ ठीक नहीं हो पाया। और उसके बाद 2002 को उनको दूसरा अटैक आया, जिसके बाद वो कोमा में चले गए। फिर 6 जुलाई 2002 को धीरू भाई अंबानी की डेथ हो गई। 2002 में धीरू भाई अंबानी की नेटवर्थ 25.6 बिलियन डॉलर्स थी। 2007 में धीरू भाई अंबानी के बायोग्राफी पर एक मूवी बनी, जिसका नाम था गुरु, जिसमें अभिषेक बच्चन ने धीरू भाई अंबानी का किरदार निभाया था। आप उसको देख सकते हैं। और 2016 को भारत सरकार ने धीरू भाई अंबानी को पद्म विभूषण से सम्मानित किया। इससे हमें एक बात की सीख मिलती है कि अगर हम गरीब हैं या फिर अगर हम नौकरी करते हैं, उसके बावजूद अगर हम चाहें तो बिलियनियर बन सकते हैं। लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thank you.